हेलो फ्रेंड्स में शुब हम आपका स्वागत करता हूँ वी आरप फुट टेक्नोलोज चैनल में दोस्तो आज हम देखने वाले फिशरी मतलब मस्चे व्यवस्तापन में करियर कैसे बनाए इस टोपिक में हम फिशरी से जुड़ी सभी इनफॉर्मेशन क्लियर करने वाले हैं जैसे कि ट्वेल्ट साइन्स के बाद फिशरी करियर के लिए कैसा बेस्ट आप्शन है फिशरी को एडमिशन कैसे लिया जाता है फिशरी को स्कोप कितना है और फिशरी करने के बाद सैलरी कितनी मिलती है तो मुड़ते हैं हमारे में टॉपिक पे दोस्तो इससे पहले आपने फुट टेकनलोजी के उपर बनी करियर इन फुट टेकनलोजी और उनके कॉलिजिस कहा कहा है ये वेडियो आपने अभी तक नहीं देखे तो ओ भी देख ले और आप चैनल पे नए हो तो जल्दी वी आर फुट टेकनलोजी चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि फुट टेकनलोजी की इंपर्टन इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुँँ सकें तो देखते हैं फिशरी के बारे में फिशरी ये एक फुट टेकनलोजी की बहुत ही इंपर्टन ब्रेंच है जो की इंडियन गवर्मेंट के एगरिकल्चर डिपार्मेंट से ओपरेट की जाती है फिशरी में आपको फिश रिलेटेड सभी सब्जेट को स्टड़ी करना पड़ता है जैसे की फिश का प्रोडॉक्शन करना, ब्रेडिंग करना, उन पे प्रोसेसिंग करना, पैकेजिंग और स्टोरेजिंग करना आधी टॉपिक आपको स्टड़ी करने होते हैं दोस्तो, फिशरी यह एक नए जमाने का नाया कोर्स है, क्यूंकि आपको तो पता ही है कि पूरे वर्ल्ड में फिश कितना पॉपिलर खाद है, और तो और लंबे समुंदर किनार के वज़े से इंडिया फिश प्रोडॉक्शन में पूरे वर्ल्ड में सेकेंड पोजिशन पे ह इसलिए इंडिया में फिशरी को बहुत ही बड़ा स्कोप है, तो चले जानते हैं कि इंडिया में फिशरी की कौन-कौन सी डिग्रिया एविलेबल है, पहले है B.E.P.S.C. Bachelor in Fishery Science, सेकेंड है B.E.S.C. in Fishery Science, थर्ड वन है M.E.P.S.C. Master in Fishery Science, फोर्थ है M.E.C. in Fishery Science, और फि फिशरी की कई डिप्लोमा कोर्स भी उपलब्द हैं, तो जान लेते हैं पहले डिग्री की information, B.E.P.S.C. means Bachelor in Fishery Science, B.E.P.S.C. एक undergraduate कोर्स है, इस कोर्स का period of education है four year, इस कोर्स के लिए required entrance exam लगते है C.A.T., N.E.T. और A.E.A.U.G. इस कोर्स को admission लेने के लिए eligibility criteria है, 10 plus 2 means 12 science, with PCB और PCMB group, compulsory with C.A.T. इस कोर्स को admission लेने के लिए C.A.T. compulsory है, B.E.P.S.C. को admission लेने के लिए आपको 12th में percentage चाहिए, 50% for open category and 40% for other cast. दूसरी डिग्री है B.E.C. in Fishery Science, B.E.C. in Fishery Science में आपको specially subject लेने पड़ते हैं, जैसे कि Fishery, Aquaculture, Fish Processing, Oceanography आधी subject होते हैं. B.E.C. ये भी एक undergraduate course है, इसका period of education है 3 years, B.E.C. Fishery को admission लेने के लिए आपको entrance exam चाहिए, C.A.T. और direct merit based कुछ institute होते हैं, जो आपको direct merit based भी admission देते हैं. इस course को admission लेने के लिए eligibility criteria है 10 plus 2, 12th science with PCB और PCMB group. 3rd degree है E.M.E.A.P.E.C. Master of Fishery Science. E.M.E.A.P.E.C. ये एक postgraduate course है, इसका period of education है 2 years, इस course को required entrance exam लगती है, get C.A.T. for postgraduate, आपकी जो C.A.T. होती है, वो postgraduate की होनी चाहिए, और इसका eligibility criteria है B.E.A.P.E.C. complete, E.M.E.P.E.C. को admission लेने के लिए आपको B.E.A.P.E.C. complete चाहिए, 4th degree है E.M.E.C. in Fishery Science, E.M.E.C. Fishery ये भी एक postgraduate course है, इसका period of education है 2 years, इस course को admission लेने के लिए required entrance exam चाहिए, C.A.T. और institutional common entrance exam और merit based, कुछ institute होते हैं जिनकी अलग entrance exam होती है, इस course का eligibility criteria है B.E.C. complete, इस course का admission लेने के लिए आपको B.E.C. complete चाहिए, 5th degree है PhD in Fishery Science, यह एक doctorate degree है, इसका period of education है 3 years, इसके लिए required entrance exam होते हैं, institutional common entrance exam और merit based, इसका eligibility criteria है E.M.E.C. E.C. और M.E.C. complete, PhD के लिए आपको E.M.E.C. और M.E.C. complete चाहिए, उसी तरह कुछ 1 साल और 2 साल के diploma course भी है, उनको आप 10 के बाद और 12 के बाद भी admission ले सकते हो, अब देखते हैं कि इन सभी course में आपको कौन-कौन से subject study करने पड़ेंगे, mainly fishery में आपको यह screen पे दिखाई हुए subject study करने पड़ेंगे, इसमें पहला है aquaculture, oceanography, marine biology, fishery resource management, fish processing technology, fishery engineering, fish extension department, aquatic animal health management, aquatic environment management and fishery economic statistics and marketing, यह सारे subject आपको fishery में study करने पड़ेंगे तो अब बात करते हैं इसके scope के बारे में fishery को इंडिया और other country में बहुत ही बाड़ा scope है, क्योंकि fish पूरे world में बहुत ही popular फुड़े Indian market ने तो इस चेत्र में 2090 में 6% की growth दिकाई है, अब तो Indian government ने भी इस चेत्र में विशेज द्यान दिया है cold chain start करके इस चेत्र को एक नई दिशा दिये, आने वाले समय में इस चेत्र को अनन्य साधारन महत्वर रहने वाला है अब हम देखते हैं, फिशरी होने के बाद job कहा कहा मिलती है फिशरी की कौन सी भी bachelor degree pass होने पर आपको private और government sector में job मिलती है आप देख सकते हो कि कई job title है जो आपको फिशरी होने के बाद मिलती है उसमें पहला है fish farm manager, fisheries inspector और fish export inspector aquaculturist, fish exporter, marine biologist and marine scientist, fish trader, fish breeder, fisheries extension officer यप EO fish processing and production manager, fisheries development officer यप DO, feed mill manager आधितर के कई job fishery होने के बाद आप पा सकते हो अब बात आती है salary की, fishery होने के बाद salary कितनी मिलती है तो कौन से भी fishery को शुरुआती तोर पर 15,000 से लेकर 40,000 तक salary मिलती है और तो और एक दो साल के experience के बाद और कई गुना बढ़ जाती है और दो लाग पर मन भी हो जाती है तो देखा दोस्तों, fishery career के लेके सब best option है अगर आप fishery की top colleges के बारे में भी जानना चाते हो तो comment करो, इसके उपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा अगर आपका कोई friend या कोई related 12 के बाद अच्छा career ढूंड रहा है तो उन तक यह वीडियो जरूर पोचा देना और कोई परिशानी हो तो comment करके जरूर पूछे हम आपकी मदद करने का जरूर प्रायस करेंगे तो फिर मिलते हैं कुछ नई जानकरी लेकर We are a food technologies के साथ जोड़ने के लिए आपका प्रेम भाव से धन्यवाद